आज का हमारा स्टडी टॉपिक है हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न। इस कैंडल का जो रियल बॉडी है वो छोटा होता है, इसका लोअर शैडो रियल बॉडी से एटलीस्ट दोगुना होना चाहिए। इसमें अपर शैडो या तो बहुत ही छोटा रहता है या फिर रहता ही नहीं। इस कैंडल का कलर मैटर नहीं करता, चाहे ये ग्रीन हो या रेड हो। इस कैंडल का प्रीवियस कुछ सेशन डाउन ट्रेंड में होना चाहिए तो ही इस कैंडल को हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न कहा जाएगा। और ये एक बुलिश रिवर्सल पैटर्न, मतलब इसके बाद एक्सपेक्ट किया जाता है कि प्राइस ऊपर जाएगा। ऐसा एक्सपेक्ट करने का पीछे जो साइकोलॉजी है वो है मार्केट कुछ टाइम से डाउन ट्रेंड में रहा और ये कैंडल ओपन होते ही सेलर्स ने प्राइस नीचे लेके चला गया, बट मार्केट क्लोज होने से पहले ही बायर्स प्राइस को ऊपर खींच लिया और ये ओपन प्राइस के पास क्लोज हो गया, जिसका मतलब सेलर ने डाउन ट्रेंड मेंटेन नहीं कर पाया और बायर्स इसमें एक्टिव हो गया। इस पैटर्न को इफेक्टिवली ट्रेड करने के लिए आपको कुछ चीजें ध्यान में रखना चाहिए। आपको अगर जानना है कि वो कौन सा कौन सा चीज जो इस पैटर्न को ज्यादा एक्यूरेट बना देता है तो उसके ऊपर हम एक वीडियो बना चुका है, तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन।